धनु राशि। धनु राशि का स्वामी गुरु बृहस्पति है। इस राशि के जातक दूध में हल्दी और शहद मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करें। भगवान शिव को पीले चंदन का तिलक लगाते हुए पीले गेंदे के फूलों की माला अर्पित करें। भगवान को गुड़, चने की दाल एवं पीली मिठाई का भोग लगाएं। ऐसा करने से समाज में यश, कीर्ति की प्राप्ति होगी, परिवार से रोग भी दूर रहेंगे। मकर राशि। मकर राशि के स्वामी शनि देव है। मकर राशि के जातकों को तिल के तेल अथवा नारियल के पानी से भगवान शिव का अभिषेक करने से विशेष फल मिलता है। मकर राशि के जातक शिवलिंग पर अष्टगंध से तिलक करके बेलपत्र, भांग, धतूरा, उड़द की दाल से तैयार मिष्ठान और नीले फूल भी भगवान का चढ़ाएं। भगवान भोलेनाथ की इस विधि से पूजा करने से दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है, परिवार के सदस्यों में प्रेम बना रहता है, घर परिवार पर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। कुंभ राशि। कुंभ राशि के स्वामी शनि देव है। कुंभ राशि के जातकों को नारियल पानी, गन्ने के रस, तिल अथवा सरसों के तेल से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करना चाहिए। कुंभ राशि के जातक बेलपत्र, भांग, धतूरा, शमी पत्र, दूर्वा अर्पित करते हुए उड़द से बनी मिठाई का भोग लगाएं। इससे शत्रु परास्त होंगे एवं कार्यक्षेत्र में मनवांछित सफलता मिलेगी। मीन राशि। मीन राशि के स्वामी बृहस्पति देव है। इस राशि के जातक दूध में केसर, गुड़ और शहद मिलाकर शिव पर चढ़ाएं। भगवान भोलेनाथ पर गेहूं, पीली सरसों और नागकेसर अर्पित करते हुए उन्हें पीले फूलों की माला पहनाएं। ऐसा करने से परिवार में प्रेम और सुख समृद्धि का वास होगा।